नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Minolast lc tablet के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको लेना चाहिए, इन सभी बातों के इस वीडियो में जानने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों Minolast lc tablet आती है लीफोर्ड कंपनी की और इसमें जो सॉल्ट है वो है montelukast sodium and levocetirizine hydrochloride tablet. दस गोलियों का पत्ता होता है और इसका एमआरपी है एक सौ तीस रुपये, लेकिन दोस्तों ये जेनरिक जेनरिक दवाई है तो आपको कम प्राइस में मिल जाएगी। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों इसका उपयोग एलर्जी को ठीक करने के लिए किया जाता है, जैसे कि सर्दी, जुकाम, खांसी, बार बार एलर्जी हो जाना, एलर्जी की वजह से बार बार जुकाम होना, खांसी होना, या फिर बहुत ज़्यादा छींकें आना, अस्थमा की प्रॉब्लम, खुजली होना, दमा, नाक बहना, नाक के अंदर वाली झिल्ली में सूजन आ जाना, बार बार जुकाम होना, या धूल मिट्टी की एलर्जी होती है किसी को तो भी इस टैबलेट को दिया जाता है। सीमेंट की एलर्जी है या फिर गले में खराश है या जानवरों की एलर्जी है, उसकी वजह से अगर सर्दी जुकाम होता है तो भी इस टैबलेट को दिया जाता है। सांस फूलना या फिर छाती में रेशा जम जाना, खुजली होना और जुकाम की वजह से आंखों से पानी आना, लाल हो जाना या बहुत ज़्यादा छींकें आना, उस कंडीशन में इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। इस टैबलेट को रेगुलर दिया जाता है पेशेंट को, एक टैबलेट राज रात को सोने से पहले, एक टैबलेट रोज़, ठीक है, रात को ही बताते हैं ज़्यादातर डॉक्टर। तो ये इसकी डोज़ होती है और जैसी पेशेंट की कंडीशन होगी उसी प्रकार से डोज़ भी बताई जाती है। फिर भी इसको लगातार हो सकता है एक महीने, दो महीने, तीन महीने भी बता सकते हैं, या फिर सात दिन, पाँच दिन या फिर तीन दिन ही बताते हैं, जैसी पेशेंट की कंडीशन होगी। इसीलिए मैं बोलता हूँ हमेशा हर वीडियो में कि कोई भी दवाई अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल ना करें, पहले डॉक्टर को दिखाएँ कितना इन्फेक्शन है, कितनी ज़्यादा ज़रूरत है डोज़ की, उसी प्रकार से डोज़ को भी दिया जाता है। ठीक है, अगर कम ज़रूरत है, जैसे कि कम इन्फेक्शन है तो हो सकता है तीन दिन में ही सही हो जाए, अगर ज़्यादा है तो ज़्यादा दिनों तक चलानी पड़ेगी, तो वो फिर डॉक्टर ही चेक करके बताते हैं। तो बिना डॉक्टर की सलाह के इस टैबलेट का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, नुकसान भी होते हैं। जैसे कि इसको लेने से अगर मुँह सूखना, दस्त लगना, चक्कर आना, थकावट रहना, नींद आना बहुत ज़्यादा, या सुस्ती रहना, पूरे शरीर में थकावट महसूस होना, दर्द होना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। इनमें से कोई भी प्रॉब्लम अगर पहले ही गोली से लेने से होता है आपको तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताइएगा और बिना डॉक्टर की सलाह के इस टैबलेट का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।